नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो पिछले वीडियो में हमने बात की थी मंगल अगर आपके लगन चार्ट में सेकंड हाउस में स्थित है तो आपको क्या क्या परिणाम ये दे सकते हैं। इस वीडियो में जानेंगे तीसरे भाव के बारे में। अगर तीसरे भाव में आपके लगन चार्ट में मंगल हैं तो इसका प्रभाव आपके ऊपर कैसा रहेगा। देखिए, तीसरा भाव आपके साहस का घर है, आपके कम्युनिकेशन का, छोटे भाई बहनों का है, रिश्तेदार, पड़ोसी, इन सब का है। और आपकी छोटी छोटी यात्राएं और आपकी जो एक तरह से जो बॉडी की पावर है, आपके हाथों की जो स्किल्स है और आपकी जो स्टेमिना है बॉडी की, उससे संबंधित है। इसके अलावा और भी बहुत सारे कार्यों से तीसरा घर संबंधित है। तो तीसरे घर में मंगल का आना, मंगल जैसे ग्रह की एनर्जी का आना, ये क्या दिखाता है? देखिए, यहाँ पर आप में एक्साइटमेंट किसी भी काम को लेकर बहुत ज़्यादा हो सकता है और ये जब हद से ज़्यादा हो जाएगा तो अगर आप उस किसी काम में निराश हो जाते हैं या उस काम में असफल हो जाते हैं तो वहाँ पर आप चिड़चिड़े स्वभाव वाले बन जाते हैं। अगर मान लीजिए आपको किसी काम को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड महसूस हो रहा है और आप उस काम को करते करते अंततः असफल हो जाते हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा निराशा का सामना आप लोगों को करना पड़ेगा और उस समय आपकी जो भावनाएं हैं वो आक्रामक हो सकती हैं। इस प्रकार के जातक बहुत ज़्यादा साहसी होंगे, वो किसी भी प्रकार का आक्रामक कदम उठाने से पीछे नहीं हटेंगे। इस प्रकार के जातक संवाद में भी ऐसे ही होते हैं, कम्युनिकेशन में भी इनका जो कम्युनिकेशन है काफ़ी क्विक होता है, तो ये बोलने में कई बार बहुत ज़्यादा जल्दी करेंगे और ये अपनी बात को जब रखेंगे किसी के सामने तो ये नहीं सोचेंगे कि सामने वाला क्या बोल रहा है, ये अपनी ही बात को सबसे पहले रखना चाहेंगे। दूसरा, यहाँ पर मंगल है वो प्रतिस्पर्धा की भावना उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, क्योंकि यहाँ मंगल आने से जोखिम लेने की क्षमता और ताकत तो आ ही जाती है, तो फिर जो जोखिम लेने की क्षमता है वो आ जाती है, तो फिर आप में प्रतिस्पर्धा करने की भावना इससे बढ़ जाएगी। आप किसी के साथ भी प्रतिस्पर्धा में होंगे, कंपटीशन में होंगे, तो ये तय है कि आपकी सफलता वहाँ पर निश्चित है। हो सकता है आपको थोड़ी एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ सकती है। इसी प्रकार से मंगल जब तीसरे घर में आते हैं तो जातक एक साथ बहुत सारे कामों को अपने हाथ में ले सकता है। वो बहुत ज़्यादा मल्टीटास्किंग टाइप का हो सकता है। वो हो सकता है कि बहुत सारे कामों को एक साथ शुरू कर ले और अंततः उसको असफल भी होना पड़ सकता है, क्योंकि आपकी जो एनर्जी है अगर आप एक ही दिशा में लगाते हैं तो अच्छा रहेगा। अगर आप उसको डिवाइड कर देते हैं, बहुत ज़्यादा ही डिवाइड कर देते हैं और बहुत सारे काम आप स्टार्ट कर लेते हैं, तो वहाँ पर आपको किसी ना किसी काम में जब असफलता हाथ लगेगी तो ये आपके लिए सही नहीं होगा। आप इससे बहुत जल्दी निराश हो सकते हैं, कुंठित हो सकते हैं और कोई गलत कदम भी उठा सकते हैं। इसी प्रकार से ऐसा मंगल आपको काम वासना बहुत ज़्यादा देगा, तो आपको अपने जो प्रेमी हैं, जो आपकी प्रेमिका है, उनके साथ रिलेशंस में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। प्रेम संबंधों को लेकर भी कुछ परेशानियां आ सकती हैं।
इस प्रकार का मंगल आपको हमेशा तेजी से चीज़ों को मैनेज करने के लिए प्रेरित करेगा, तेजी से डिसीजन लेने के लिए प्रेरित करेगा और आप एक्शन लेने में काफ़ी क्विक होंगे, यानी किसी भी घटना पर आप बहुत जल्दी एक्शन लेंगे, बहुत जल्दी निर्णय लेंगे। तो ऐसे में अगर आप बहुत ज़्यादा ही जल्दबाजी करते तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। तो इस बात का आपको अवश्य ध्यान रखना चाहिए और मंगल की एनर्जी को आपको मेंटेन करते हुए सभी प्रकार से इसको यूज करना चाहिए। इस प्रकार से ऐसे जातक बहुत ज़्यादा मेहनती होंगे और इनको कोई ऐसा फील्ड सूट करेगा जहां पर शारीरिक क्षमता के साथ साथ काम को मैनेज करने की अच्छी क्षमता चाहिए और जहां पर बहुत तेज निर्णय लेने की क्षमता चाहिए। तो अगर ये मंगल काफ़ी अच्छी स्थिति में हुआ तो जीवन में आप बहुत जल्दी सक्सेसफुल बन सकते हैं। कई कई बार अक्सर आपको परेशानियों से भी गुजरना पड़ेगा और उन परेशानियों से आप हमेशा निकल जाएंगे। आपको बहुत सारे कंपटीशन से भी निकलना पड़ सकता है जीवन में, आप वहां पर भी विजय रहेंगे। लेकिन कई कई बार आप जैसा रिजल्ट चाहेंगे वैसा रिजल्ट आपको मिलेगा नहीं, वैसा रिजल्ट आपके सामने आएगा नहीं। तो इस में निराशा की जो भावना है वो भी बहुत बार आपके जीवन में आएगी, पर इससे आपको घबराना नहीं चाहिए। आपको अपने लक्ष्य की तरफ आगे जरूर बढ़ना चाहिए निरंतर रूप से। तो ऐसा मंगल हमेशा हमेशा के लिए एक तो आपको एक्टिव बना के रखेगा और वो ऐसे ही कामों में बहुत ज़्यादा आपको सहायता करेगा जहां पर आपकी शारीरिक क्षमता जो चाहिए ही होगी, आपको बहुत कुछ अपने मन से भी काम लेना होगा। तो ऐसे जातक कोई भी काम करेंगे तो ये कम्युनिकेशन में तो काफ़ी फास्ट होते ही होते हैं। तो जब ये किसी न्यूज़ को रीड कर रहे होते हैं तो हो सकता है ये मल्टीपल उसको वेबसाइट्स पर रीड कर रहे हो एक साथ। कई कई बार ऐसा होता है जब ये दो दो काम एक साथ कर रहे हों और ये काफ़ी पावरफुल होंगे, बॉडी में इनके जान बहुत ज़्यादा होगी, तो ऐसे में ये कोई बहुत अच्छे एथलीट भी बन सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर तीसरे घर का जो मंगल है वो आपके भाई बहनों से आपका विवाद खड़ा कर सकता है, आपके पड़ोसी रिश्तेदारों से भी आपकी कम बन सकती है। लेकिन इस मंगल की एनर्जी को आपको बहुत अच्छे कार्यों में लगाना चाहिए, आपको इसको सही प्रकार से यूज करना आना चाहिए, तभी आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। इसी प्रकार से तीसरे घर का मंगल है तो जातक हमेशा अलर्ट रहेगा जीवन में, काफ़ी एक्टिव रहेगा और वो हमेशा तर्कपूर्ण भी बात करेगा और आक्रामक काफ़ी ज़्यादा होगा। उसकी जो डिसीजन मेकिंग पावर है वो तो क्विक होगी ही होगी, वो बहुत जल्दी ही किसी काम को फिनिश भी करना चाहेगा। तो ऐसे जातक रिजल्ट बहुत जल्दी चाहते हैं। अब यहाँ पर जातक की जो यात्राएं हैं, छोटी छोटी यात्राएं, वो भी काफ़ी ज़्यादा होंगी जीवन में और उसको यात्रा करना पसंद भी होगा। ऐसे जातकों के कुछ दुर्घटना होने से चोट लगने की संभावना या यात्रा में एक्सीडेंट होने से उनके जीवन को खतरा होता है, तो आपको हमेशा यात्राओं में चोट लगने से सावधान जरूर रहना ही चाहिए। इसके अलावा मंगल यहाँ से देखते हैं आपके छठे घर को।
तो छठे घर को जब भी देखते हैं, ऐसा जातक अगर इसके जीवन में शत्रु भी होंगे तो वो उनको हमेशा परास्त करेगा। हालांकि इसके लिए आपको संघर्ष जरूर करना पड़ सकता है कुछ समय के लिए, लेकिन अंततः आप विजयी होंगे। इसी प्रकार से ऐसा जातक कोई ना कोई ऐसे फील्ड में जहां पर कोई भी वो कंपटीशन को फेस कर रहा है वहां पर भी वो सक्सेसफुल होगा, लेकिन उसको बहुत ज़्यादा ही फेस करना पड़ सकता है जीवन में कंपटीशन को। ऐसा जातक किसी भी प्रकार की मुश्किल परिस्थिति में हिम्मत नहीं हारेगा, वो उससे डटकर मुकाबला करेगा। ऐसे जातक शेर के समान होते हैं, ये किसी भी परिस्थिति में नहीं घबराते और ये आत्मविश्वास वाले होते हैं। तो ऐसे जातकों में क्या कहें, इनमें बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस होता है, पर कई बार अगर आप ओवर कॉन्फिडेंस का शिकार हो जाते हैं तो ये आपके लिए नकारात्मक रूप से भी काम कर सकती है। तो मंगल की ये एनर्जी नकारात्मक रूप से अगर आपके लिए काम करती है तो फिर आपके एक के बाद एक कई डिसीजन गलत हो सकते हैं। अब छठे भाव को मंगल देख रहे होते हैं तो इससे आपकी जो रोजमर्रा की जो जिंदगी है, आपका काम करने का जो तरीका है वो भी काफ़ी फास्ट हो जाएगा और आप हमेशा कोई ऐसा ही जॉब पसंद करेंगे जहां पर आपको काम काफ़ी फास्ट करना हो। आप स्लो नहीं चल सकते, आप धीमे नहीं सोच सकते, आपको क्विक डिसीजन लेना बहुत ज़्यादा पसंद है। और मंगल अच्छी स्थिति में हुआ तो ऐसे जातक जीवन में बहुत ही ज़्यादा प्रोग्रेस करेंगे। इसी तरीके से आपके मंगल तीसरे घर में हैं तो आपका आपने किसी एक भाई से काफ़ी अच्छा रिलेशन भी देंगे, अच्छा उनका आपको सपोर्ट भी देंगे। अक्सर आपका अपने पड़ोसियों से विवाद जरूर होता रहेगा। इसी तरीके से ऐसा जातक हमेशा किसी भी प्रकार के विवाद में फंस सकता है, लेकिन वो अंततः जीत जाएगा। मंगल यहाँ से देखते हैं आपके नवम भाव को, तो नवम भाव को जब वो देख रहे होते हैं आपका भाग्य तेजी से आपका साथ देता है। और अगर मंगल अच्छी स्थिति में नहीं है तो पिता के साथ विवाद हो सकता है। आपको अपनी एजुकेशनल जो प्रॉब्लम्स है उनका भी सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसी तरीके से आप में आध्यात्मिकता बहुत ज़्यादा होगी, पूजा पाठ करने की प्रवृत्ति भी आपकी होगी। आपकी जो पैदल चलने की क्षमता वो बहुत ज़्यादा होगी और कार्य क्षमता बहुत ज़्यादा होगी। तो आपको ऐसे ही काम पसंद होंगे जहाँ पर एनर्जी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता हो, ऊर्जा की बहुत ज़्यादा जहाँ पर नीड हो। अब नवम भाव को मंगल देख रहे होते हैं तो आपकी लंबी लंबी यात्राएं भी जीवन में काफ़ी ज़्यादा हो सकती हैं और इन यात्राओं से आपको काफ़ी फ़ायदा भी हो सकता है। ऐसा मंगल आपके ओवरऑल जीवन के लिए काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि वो आपको हमेशा एक्टिव बनाए रखता है, आप में आलस्य नहीं आने देता। इसी तरीके से मंगल की दृष्टि दसम भाव पर पड़ती है तो ऐसा जातक अपने कार्य क्षेत्र में भी काफ़ी स्ट्रोंग होता है वो, और उसको बहुत अच्छा कोई पद मिल सकता है सेना में, या उसको स्पोर्ट्स के क्षेत्र में भी देखें तो काफ़ी अच्छे से वो परफॉर्म कर सकता है। इसी प्रकार से ऐसा जातक इंजीनियरिंग वगैरह में, टेक्निकल फील्ड में, इस प्रकार के जो कार्य हैं उनमें काफ़ी अच्छे से वो सफल हो सकता है।
अब ये मंगल दसम भाव को देख रहे हैं तो जातक का जो टारगेट होता है जीवन में या जो उनका प्रोफेशनल कैरियर के प्रति जो थिंकिंग होती है वो काफ़ी अलग हो सकती है, डिफरेंट हो सकती है और इनके टारगेट हमेशा बड़े ही होते हैं। पर ऐसे जातकों को कई बार असंतुष्टि का सामना जीवन में जरूर करना पड़ता है। तो अगर मंगल की स्थिति काफ़ी अच्छी हुई तो आपके ओवरऑल आपके करियर के लिए देखा जाए, चाहे आपके किसी भी प्रकार के काम के लिए देखा जाए, बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन दसम भाव को मंगल देख रहे हैं तो एक अच्छा टारगेट आपको लेकर चलना चाहिए। और अक्सर अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो आपके अपने बॉस के साथ संबंध कई बार खराब रहेंगे मंगल के इस स्थिति में होते हुए। तो ऐसे जातक हमेशा सूरवीर की तरह होते हैं, वो बहुत ज़्यादा साहसी होते हैं, निडर होते हैं और इनको ऐसे ही काम करना पसंद होते हैं, इनको हमेशा रिस्क लेना पसंद होता है। तो कुछ इस प्रकार के रिजल्ट मिलते हैं जब भी मंगल तीसरे घर में आते हैं।